गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज कल हमने ये लेसन सिर्फ रीड किया था, आज हम इसको समझ के करेंगे। तो कल हमने इसमें क्या रीड किया था कि अपना अपना काम जिसका काम उसी को साझे। तो देखिए, बहुत समय पहले की बात है। क्या था? ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर बसा एक छोटा सा नगर था, जिसका नाम क्या था? अभयपुरी था। क्या नाम था उस शहर का? अभयपुरी। एक दिन वहाँ के राजा के मन में नौका विहार करने का विचार आया। क्या विचार आया? नौका विहार करने का। क्या विचार आया? नौहा, नौका विहार करने का विचार आया। राजा अपने साथ अपने एक विश्वास पात्र मंत्री को भी नौका विहार के लिए लेकर चले। किसको लेकर चले? अपने मंत्री को। ठीक है, एक बड़ी सी सजी धजी नौका पर सवार होकर वे निकले। कैसी नौका पर निकले वो? सजी धजी नौका पर सवार होकर वे निकले। नौका पर कुल चार लोग थे। नौका पर कितने लोग थे? चार लोग थे। कौन कौन थे? राजा, उनके मंत्री और कौन था? दो नाविक। ठीक है, कौन कौन थे? राजा था, उनके मंत्री थे और कौन थे? दो नाविक, यानी कि दो नाविक और एक राजा और एक उसका मंत्री, यानी कि टोटल कितने लोग हुए? चार। दोनों नाविक नाव को खेते जा रहे थे। क्या कर रहे थे वो? नाव को खेते, मतलब नाव को चलाते जा रहे थे। वे सभी, उन सभी को बहुत ही आनंद आ रहा था। क्या आ रहा था उन सभी को? आनंद आ रहा था। जैसा कि यहाँ पर देखो, एक नाविक यहाँ खड़ा है, एक नाविक यहाँ खड़ा है और यहाँ पर राजा और मंत्री आराम से क्या कर रहे हैं? हवा का आनंद ले रहे हैं। अब नेक्स्ट देखो कि <clears throat> नौका नदी के आगे बढ़ती जा रही थी। नौका क्या कर रही थी? मतलब धीरे धीरे क्या कर रही थी? आगे बढ़ती जा रही थी। शीतल हवा मंद मंद बह रही थी। शीतल हवा कैसे जा रही थी? बिल्कुल मंद मंद बह रही थी। ठीक है, राजा तथा मंत्री आंखें मूंद कर शीतल हवा का क्या ले रहे थे? आनंद ले रहे थे। कौन कौन ले रहे थे? राजा और मंत्री क्या कर रहे थे? शीतल हवा का आनंद ले रहे थे। नाविकों ने सोचा कि राजा और मंत्री सो रहे हैं। उन्हें सोया जानकर दोनों नाविक आपस में क्या करने लगे? बातें करने लगे। एक नाविक ने अपने माथे का पसीना पोंछते हुए दूसरे नाविक से कहा, देखो ईश्वर का कैसा न्याय है, हमारी तरह ये मंत्री जो भी राजा का सेवक ही तो है, लेकिन हम दोनों तो यहाँ धूप में पसीना बहा रहे हैं और ये देखो आराम से कैसे लेटा हुआ है, लेकिन हमें, हमारे राजा को हमारी परवाह कहाँ है। दूसरे ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई। राजा आंखें बंद किए हुए थे, लेकिन वे सोए हुए नहीं थे। उन्होंने नाविकों की बातें सुनी, लेकिन बिना कुछ बोले चुपचाप लेटे रहे। कुछ देर बाद राजा ने क्या किया? आंखें खोली और थोड़ी ही दूरी पर क्या दिखाई दिया? एक टापू दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया? एक टापू दिखाई दिया। राजा ने नाव को टापू के किनारे लगाने का आदेश दिया। क्या दिया आदेश? कि नाव को टापू के किनारे लगा दो। राजा नाव से उतरकर टापू के किनारे टहलने लगा। क्या करने लगा? राजा टापू से उतरकर किनारे किनारे क्या लगा? टहलने लगा। थके हुए नाविक भी खा पी कर इधर उधर लेट गए। कुछ ही दूरी पर एक झोपड़ी दिखाई दे रही थी। अचानक राजा को वहां से कुछ आवाज़ें आती सुनाई पड़ी। राजा ने तुरंत एक नाविक को बुलाकर कहा, जरा जाकर पता लगाओ कि ये आवाज़ें किसकी हैं। राजा की आज्ञा पाकर नाविक तुरंत उस ओर भागा जहाँ से क्या आ रही थी? आवाज़ें आ रही थी। कुछ देर बाद वह लौटकर आया और राजा से बोला, महाराज, वहाँ कुतिया के छोटे छोटे पिल्ले रो रहे हैं। तो राजा की आज्ञा पाकर नाविक तुरंत उस ओर भागा गया जहाँ से क्या आ रही थी? आवाज़ें आ रही थी। कुछ देर बाद वह लौट कर आया और राजा से बोला, महाराज, वहाँ कुतिया के छोटे छोटे पिल्ले रो रहे हैं। तो कितने पिल्ले हैं? नाविक ने कहा। ना, नाविक से पूछा राजा ने, वहाँ पर कितने पिल्ले हैं? तो क्या कहा? नाविक चुप रहा क्योंकि उसने तो उनकी गिनती की ही नहीं। वह उल्टे पांव भागा और दौड़ते हाँफते वापस आकर बोला, महाराज, पांच पिल्ले हैं। राजा ने फिर पूछा, उनमें से कितने नर और कितने मादा हैं? नाविक चकराया क्योंकि उसने तो इस बारे में सोचा ही नहीं था। वह फिर दौड़ता हुआ झोपड़ी की ओर गया और आकर हाँफते हाँफते बोला, महाराज, पिल्लों में दो नर और तीन मादा हैं। राजा ने फिर पूछा, नाविक पिल्ले किस रंग के हैं, काले, सफ़ेद या भूरे रंग के? नाविक मुसीबत में पड़ गया, उसने तो इस तरफ ध्यान ही नहीं रखा था। अब राजा ने पूछा, तब उत्तर तो देना ही होगा। यह सोचकर वह चौथी बार भागता हुआ झोपड़ी की ओर गया और लौटकर बोला, महाराज, दो पिल्ले काले रंग के हैं और तीन भूरे रंग के हैं। राजा ने इसके बाद नाविक से और कुछ नहीं पूछा और वे नाविक की हालत देखकर मन ही मन मुस्कुरा रहे थे। अब उन्होंने अपने मंत्री को अपने पास बुलाया और कहा, वहाँ झोपड़ी के पास से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, जरा जाकर इस बारे में पता लगाइए। राजा की आज्ञा पाकर मंत्री जी झोपड़ी की तरफ चल दिए। वे थोड़ी ही देर बाद लौट आए और बोले, महाराज, झोपड़ी के पीछे कुतिया के पिल्ले आपस में लड़ झगड़ रहे हैं, उन्हीं की आवाज़ें हैं। तो कितने पिल्ले हैं? राजा ने पूछा। पांच, मंत्री ने झट उत्तर दिया। उनमें से कितने नर और कितने मादा हैं? राजा ने पूछा। दो नर हैं और तीन मादा हैं, महाराज ने मंत्री से कहा। राजा ने फिर पूछा, पिल्ले किस रंग के हैं? तो महाराज, दो काले रंग के हैं और तीन भूरे रंग के हैं, लेकिन उनकी माँ का रंग काला है। झोपड़ी में एक मछुआरे का परिवार रहता है, उसी को पालतू, उसी की पालतू कुतिया के पिल्ले हैं, मंत्री ने उत्तर दिया। तो मंत्री ने सभी प्रश्नों के सही उत्तर सुनने के बाद राजा ने नाविक की ओर देखकर कहा, मेरे प्रश्नों का उत्तर देने के लिए तुम्हें चार बार झोपड़ी तक गए, तुम्हें कितना परिश्रम करना पड़ा, और देखो मंत्री जी एक ही बार जाकर सारी जानकारी प्राप्त कर ली। अब समझे कि मनुष्य होते हुए भी सबके सब एक समान नहीं होते। कोई शारीरिक परिश्रम कर सकता है तो कोई मानसिक परिश्रम कर सकता है, सबकी बुद्धि एक समान नहीं होती।
इसलिए कोई मंत्री बनता है तो कोई नाविक बनता है। हर किसी के कार्य को अपना अपना महत्व है। जिस तरह तुम मंत्री का कार्य नहीं कर सकते, उसी तरह मंत्री भी तुम्हारी तरह का परिश्रम नहीं कर सकते। इसमें न्याय अन्याय की कोई बात नहीं है। नाविकों को राजा की सारी बात समझ में आ गई। वे समझ गए कि सभी मनुष्यों का काम महत्वपूर्ण है। Thank you, thanks to all, have a nice day.